कॉमन्वेल्ट गेम्स का आयोजन 4 से 15 अप्रेल तक ऑस्टेलिया के गोल्ड को स्षेहर में किया जा रहा है इस साल 70 देशों के करीब 4500 से जादा एठलीच हिस्सा लेंगे जिस पे 221 खिलाडियों के साथ भारतिय खेमा भी हिस्सा ले रहा है अंग्रेज अधिकारी रिव्रेंड ऐसले कपूर ने बिटिश हुकूमत वाले देशों में खेलों के आयोजन का विचार दिया था एशले का मानना था कि इससे इन देशों में खेल की भावना बढ़ेगी और लोगों के मन में बिटिश हुकुमत के प्रती अच्छी भावना आएगी कॉमन वेल्ड गेम्स के शुरुवार्ट 1930 में हुई और ये पहली बार कैनेडा में आयोजित हुआ जिसमें 11 देशों के 400 एक्सलीटों ने हिस्सा लिया था 1930 के बार हर 4 साल में कॉमन वेल्ड गेम्स का आयोजिन किया जाने रगा सिर्फ दूसरे विश्वयुद के दौरान 1942 और 1946 में आयोजिन नहीं किया गया था 1930 से 1950 तक इसे कॉमन वेल्ड गेम्स की बजाए बिटिश एंपायर गेम्स यानि बितानी सामराज्य खेल कहा जाता था 1954 से 1946 तक राश्ठ मंदल खेहलों को बिटिश एंपायर कॉमन वेल्ड गेम्स कहा गया 1970 और 1974 में इसका नाम बिटिश कॉमन वेल्ड गेम्स रहा और 1978 में जाकर इसका नाम कॉमन वेल्स गेम्स पड़ा राश्टर मंडल खेलों के 88 साल के थ्यास में 20 संस्करण आयोजित हो चुके हैं. इसमें अब तक 90 से अधिक देश भाग ले चुके हैं.